दोस्तो इस वीडियो में शार्क मचली और जीव विज्ञानी की मोटिवेशनल स्टोरी बताने वाले हैं। एक दिन की बात है। शार्क और चारा मचलियां अपने शोध के दोरान एक समुद्री जीव विज्ञानी ने पानी से भरे एक बड़े टैंक में शार्क को डाला। कुछ देर बाद उसने उसमें कुछ चारा मचलियां डाल दी। चारा मचलियों को देखते ही शार्क तुरंत तैर कर उनकी ओर गई और उन पर हमला कर उन्हें खा लिया। समुद्री जीव विज्यानी ने कुछ और चारा मचलियाओं टैंक में डाली और वे भी तुरंत शार्क का आहार बन गई। अब समुद्री जीव विज्यानी ने एक कांच का मजबूत पारदर्शी टुकडा उस टैंक के बीचों बीच डाल दिया अब टैंक दो भागों में बंट चुका था एक भाग में शार्क थी, दूसरे भाग में उसने कुछ चारा मचली डाल दी विज्या चारा मचली तक नहीं पहुंच सकी शार्क ने दरजनों बार पूरी आक्रामकता के साथ चारा मचली यों पर हमला करने की कोशिश की लेकिन बीच में कांच का टुकडा आजाने के कारण वह असफल रही कई दिनों तक शार्क उन कांच के विभाजक के पार जाने का प्रयास करती रही लेकिन सफलना हो सकी अंततह ठक हार कर उसने एक दिन हमला करना छोड़ दिया और टैंक के अपने भाग में रहने लगी कुछ दिनों बाद समुद्री जीव विज्ञानी ने टैंक से वह कांच का विभाजक हटा दिया लेकिन शार्क ने कभी उन चारा मचलियों पर हमला नहीं किया क्योंकि एक कालपनिक विभाजक उसके दिमाग में बस चुका था और उसने सोच लिया था कि वह उसे पार नहीं कर सकती सीख जीवन में असफलता का सामना करते करते कई बार हम अंदर से टूट जाते हैं और हार मान लेते हैं हम सोच लेते हैं कि अब चाहे कितनी भी कोशिश कर लें सफलता हासिल करना नामुम्किन है और उसके बाद हम कभी कोशिश ही नहीं करते जबकि सफलता प्राप्ति के लिए अनवरत प्रयास आवश्यक है परिस्थितियां बदलती रहती है इसलिए अतीत की असफलता को दिमाग पर हावी न होने दें और पूरी लगन से फिर मेहनत करें सफलता आपके कदम चूमेगी दोस्तो मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब कर ही देना और बेल आइकॉन भी दवा देना जिससे हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच सके आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद